कुछ चल रही है कि योगी दी को हटाया जाए, सीम पत से किसी और को बनाया जाए नई सर ऐसा नहीं होगा, हम यूपी से हमें पता है अपने इलाके को और बड़े पत पर जाएंगे, बनेगा कोई और कौन से बड़े पत पर जाएंगे, और कौन सा पोस्ट है उनके लिए, देखो मेरा मानना तो यह है, रहने तो योगी ही चाहिए, क्योंकि जो माहूल बना हुआ है, सब कुछ अच्छी तरीके से है, हर चीज सही है, बढ़िया है, नहीं नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, योगी अच्छी को अब सी एमपत से हटा दो, योगी है, अब यह लगा लो, यूपी में पहले गुन रगड़े कितनी थी, अब सब कतम हुई पड़ी है, मोधी से बढ़िया था मैं योगी लगा, योगी को कोई टकर देने वाड़ा है, ना इस टेम, नमस्कार मैं हूँ आपके सा धर्जुन खजूदिया और आपका स्वागत है प्यारा हिंदोस्तान पर, उत्तर प्रदेश के अगर बात कि जाए, तो लगातार हलचल जो है, वो मची हुई है, क्योंकि बहुत से ऐसे नेता है, विपक्ष के या फिर कहा जाए कि कुछ परसेंट जो है, बीजेपी के भी जो चाते हैं कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, योगी आदित्यनार जो है, वो आगे continue ना करें, उनको हटा करके किसी और को जो है, सी एम पत जो है, वो दिया जाए, इस समय मैं मैं मुझूद हूँ गाजियाबाद में, जो उत्तर प्रदेश में ही आता है, यहाँ प सब्सक्राइबाद में, जो राए ले रहे हैं, उत्तर प्रदेश से जुड़ी हूई है, फल चल अभी आप देख रहे होंगे कुछ चल रही है कि योगी दी को हटाया जाए, सी एम पर से किसी और को बनाया जाए, क्या कहेंगे, नहीं सर ऐसा नहीं होगा, हम यूपी से हमे क्या योगी जी रहने चाहिए, रहेंगे नहीं क्योंकि वो और बड़े पत पर जाएंगे, बनेगा कोई और, लेकिन वो नहीं हटाया नहीं जाएगा, और बड़े पत पर जाएगा, हाँ जी, और कौन से बड़े पत पर जाएगा, प्यम के पोस्ट पर जाएंगे और कौन सा पोस्टर उनके लिए बिल्कुल बिल्कुल लेकिन अभी जैसे अखिलेश या तब यह ओफर लाए थे कि सो विदायक तूट कर क्या आजाओं हमारे साथ हम सरकार बना लेंगे योगी जी हड़ जाएंगे सर ऐसा नहीं होगा और क्या कुछ कंपैरिशन अगर करें योगी जी और अखिलेश जी में क्या आपको तुलना अगर आप करें तो क्या मैं जहां साथ हूं वहां दिन में आठ घंटे लाइट आती थी जब से योगी जी आये हैं पूरे दिन आने लग गई है मैं 20 नौर से आता हूं 20 नौर से आता है तो पहले एकलेश आदव किसमें आठ घंटे आती थी आठ दस बारा घंटे फिर उसके बाद चेंज हो गया अब पूरे दिन आती है मुश्किल से जाती है और भी तरी चीज़े हैं वहां पर अब सब चेंज हो गया है अच्छा अब हम जहां मुझूद है कावड यात्रा का जो है कंट्रोल रूम है कंट्रोल रूम के बाहर हम मुझूद है भी कावड यात्रा निकलने वाली है और एक आदेश भी दिया गया है अब की जो कावड यात्रा निकलेगी जो भी खाने पीने की दुकाने उनके बाह पूरा नाम के आपका क्या नाम है आपका क्या नाम है अचीद कुमार कुछ नेता हलचल मचा रहे हैं यूपी में चा रहे हैं की योगी दी हट जाएं सी एम पत से तो क्या होना चाहिए नहीं होना ने देखो मेरा मानना तो यह है रहने तो योगी ही चाहिए क्योंकि जो माहूल बना हुआ है सब कुछ अच्छी तरीके सा है हर चीज सही है बढ़िया है लेकिन पस एक थोड़ी सी महंगाई की वाज़े से गरीबाद में थोड़ा सा परिशान है परना बाकी जो मतलब जो हमा सरकार में मतलब यह की वैसे तो थोड़ी बहुत रात में जाए कि गरीब में लेकिन उसमें थोड़ा गुंडा राज भी तो हो जाता है पिर अब योगी जी की सरकार में मतलब हरा आदमी अपने लेवल से सही चल रहा है कोई किसी को परिशान ने करता हर चीज में सही है हम यह कहेंगे कि योगी जी ही होने रहने चाहिए बस थोड़ा सा महंगाई की वज़े से करीबाद में परिशान है बस मैं काई का जो आपने लेकिन टॉपिक खेड़ा है अब मैं थोड़ा आपको ये भी बता दूँ कि जो विपक्ष की जहां सरकार है वहां क्या क्या हो रहा है करनाटक में कॉंग्रेस की सरकार है वहां भी यह जैसे ही चुनाव खतम हुआ पहले पैट्रोल और डीजल के दाम बढ़े कुछ दिन बाद बसो के रेट 20% बढ़ा दिया अब आज क्या किया है करनाटक सरकार ने फैसला क्या लिया है जो आप मूवी देखने जाते हैं यहां आज कल फोन पे देखते हैं एप में उस पर आपको 2% टेक्स देना होगा सरकार को ये कॉंग्रेस ने करनाटक मे करना पड़े हैं कि बस गरीब आदमी थोड़ा सा महंगाई की वजए से ही परिसान है बस वरना सरकार तो बिल्कुल ठीक चल रही है और योगी जी रहने चाहिए अच्छा अब यूपी में कुछ हल्चल मची हुई है जब से लोकसवा के नतीजे आए हैं पुछ लोग कह रहे हैं विपक्ष भी कह रहा है कि योगी जी को अब सी एमपत से हटा दो बदल दो हमारा और को उने बढ़िया थी अब कुछ कट अब दिल्ली में कट है अब यह लगा लो यूपी में पहले बुन रगर gardensे कितनी थी अब सब कह फ़कता मूई बढ़िया पड़िया समूधी से बढ़ी है योगी तो खुला ओफर भी दे रहे हैं सो विधायक लेकर के आजाओ और सरकार पना लो हमारे सरकार तो उनकी पहली बन जाती है जो राज निति डंकी चलती तो ब्रेश्टा चाहर तो खूब बन रहा है उनका वो तो अब भी बड़े खुश है कि हमारी 37 सीटे आगई लोकसभा में 27 में भी हम परचम लेरा देंगे वो तो अब भी लेर आ रहे थे मुश्की लेवन का अब बाकि खुश तो अंदर के बीजेपी के नेता भी चाहरे होंगे कि योगी जी को हटा के हम बन जाए सी हम तो करें अखिलेश यादव और योगी में तो क्या क्यूं बढ़िया लगते हैं रहाएं जो काम करा जटा उसा चाहूगी दोन्हों नोई बढ़िया अपनी जगए व्याइसा लेकिन स्लाइडली मार्क योगी जी को जाए हाँ योगी ज़ए कानून व्यवस्ता यहां तो पहल पहले से ज़्यादे बैटर है अब पहले देख लो चोरी डगती कितनी हो में ती इब तो फेर भी कम है अब जंता जी से चावा हुजा करेगी जिसकी फैसिलिटी बढ़िया मिल रही है कर भी निगो रहना चाहिए सकते हैं यह यह लगाते हैं योगी जी कूंसे हैroni यह रहने चाहिए यह रहने चाहिए क्यों रहने चाहिए और यह रहने चाहिए तो कोई परिशानी नहीं नहीं करता गए अखिलेश आदो के समय के साथ सब्सक्राइब था इस टेम भी सही था लाइब दोनों की तुलना में कोन बढ़ी योगी सब काम कर रहे हैं में कर रहने चाहिए लगाते हैं यह लगाते हैं यह Иोगी जी को जानते हैं जानते हैं पूँन है योगी जी कोई कोई परिशानी हो दिया कोई अखेले परिशानी नहीं नहीं करता है अखिलेश आदो के समय कैसा है सब काम कर रहे हैं सब काम कर रहे हैं रहने चाहिए वाई